Hello friends, this is Vaishali and welcome back to our YouTube channel study with coach. जैसा कि आप जानते हैं, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने 2020 के लिए UPPCS का notification जारी कर दिया है। तो बस देखिए, आयोग जो है अपने पूरे मूड में है परीक्षा कराने के, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप डे वन से ही अपनी तैयारी स्मार्ट तरीके से करते हुए चलें। इसी बात को ध्यान में रखकर आज हम UPPCS practice set की एक सीरीज शुरू करने जा रहे हैं। ये देखिए, फुल लेंथ टेस्ट होगा, फुल लेंथ जो है टेस्ट होगा ये, और इस टेस्ट को जो है वो एग्जाम pattern के अकॉर्डिंग बनाया गया है। तो आप इस टेस्ट का हर एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करें और अपना स्कोर जो है वो comment box में शेयर करें। और बहुत ही बढ़िया video होने वाला है, तो चलिए शुरू करते हैं। एशियाई सिंहों का घर किस अभ्यारण्य को कहा जाता है? गिर अभ्यारण्य, काजीरंगा अभ्यारण्य, मानस अभ्यारण्य या पेरियार अभ्यारण्य। देखिए, एशियाई सिंहों का घर कहा जाता है गिर अभ्यारण्य को। कहाँ पर है ये? गुजरात में। अगर बात करें काजीरंगा अभ्यारण्य की और मानस अभ्यारण्य की, ये दोनों कहाँ पर है? असम में। पेरियार जो अभ्यारण्य है वो कहाँ पर है? केरल में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान में घड़ियालों की संख्या सर्वाधिक है? भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान, नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान, दाचीगम राष्ट्रीय उद्यान या कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। देखिए, भारत में जो है भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान में सर्वाधिक घड़ियालों की संख्या पाई जाती है। कहाँ पर है भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान? तो ये है उड़ीसा में। नागरहोल कहाँ पर है? ये है कर्नाटक में। दाचीगम राष्ट्रीय उद्यान जो है वो है जम्मू कश्मीर में। कान्हा की बात करें तो कान्हा कहाँ पर है? एमपी में, यानी कि मध्य प्रदेश में। सूची वन को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। देखिए, एक तरफ तो इसमें दिए गए हैं दिवस यानी कि डेट, और एक तरफ दी है तिथि यानी कि डेट। तो डे और डेट को हमें मैच करना है। देखिए, जो पृथ्वी दिवस है वो कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को मनाया जाता है। विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? 22 मार्च को। विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? 21 मार्च को। और राष्ट्रीय प्रदूषण रोकथाम दिवस कब मनाया जाता है? 2 दिसंबर को। तो सही कौन सा आंसर होगा हमारा? ये होगा बी। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? सदाबहार वनों की क्या विशेषता है? कम लंबे वृक्ष व खुलापन, क्षारीय छाल, घने वन एवं वृक्षों की बहुरूपता या फिर कांटेदार वृक्ष। देखिए, घने वन और वृक्षों की बहुरूपता सदाबहार वनों की विशेषता है। अगर बात करें कम लंबे वृक्ष व खुलापन की, तो ये पतझड़ पतझड़ जो वन होते हैं, पतझड़ वनों की विशेषता है। क्षारीय झाल जो है ये डेल्टाई, डेल्टाई वनों की विशेषता है। और कांटेदार वृक्ष मरुस्थल, मरुस्थल वनों की विशेषता है। निम्नलिखित में से कौन उष्णकटिबंधीय घास के मैदान नहीं है? देखिए नहीं है। लानोज, कैंपोज, पंपास या पार्कलैंड। देखिए जो पंपास है वो उष्णकटिबंधीय घास के मैदान नहीं है, ये शीतोष्ण, शीतोष्ण कटिबंधीय, शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान है, शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान है पंपास। जबकि लानोज, कैंपोज और पार्कलैंड ये तीनों जो हैं उष्णकटिबंधीय घास के मैदान हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस भौगोलिक क्षेत्र को जैव विविधता का भंडार की उपमा प्रदान की गई है? उष्णकटिबंधीय वर्षावन, प्रवाल भित्तियां, उष्णकटिबंधीय सागरीय क्षेत्र या आर्द्र भूमियां। देखिए जो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन होते हैं उनको जैव विविधता का भंडार कहा जाता है, उन्हें इस नाम की उपमा दी गई है क्योंकि जो ये उष्णकटिबंधीय वर्षा वन होते हैं जैव विविधता में समृद्ध होते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित जैव मंडलीय क्षेत्रों को उनके स्थापना के अनुसार व्यवस्थित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। देखिए जो पंचमढ़ी है, कहाँ पर है पंचमढ़ी? एमपी यानी कि मध्य प्रदेश में। कब हुई थी इसकी स्थापना? तो हुई थी 1999 में। अचान कमार, अचान कमार कहाँ पर है? ये भी है मध्य प्रदेश में। इसकी स्थापना कब हुई थी? 2005 में हुई थी इसकी स्थापना। अगर बात करें नीलगिरी पर्वत की, नीलगिरी जो जैवमंडलीय क्षेत्र है ये कहाँ पर है? ये है भाई तीन राज्यों में, केरल, कर्नाटक, कर्नाटक और तीसरा कौन सा है? तमिलनाडु, तमिलनाडु तीन राज्यों में विस्तृत है ये। और इसकी स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी 1986 में, 1986 में। मन्नार की खाड़ी की बात करें तो कहाँ पर है ये? तमिलनाडु में, तमिलनाडु में। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1989 में। तो सही कूट कौन सा बनेगा हमारा? तो बनेगा B, C D A B. अगला क्वेश्चन देखते हैं, सर्वदाता वह व्यक्ति है जिसका रुधिर वर्ग होता है यानी कि ब्लड ग्रुप होता है ए, ए बी, बी या फिर ओ। देखिए, जो ओ ब्लड ग्रुप वाला व्यक्ति होता है उसको सर्वदाता व्यक्ति कहा जाता है, क्योंकि यह सभी जो ब्लड ग्रुप होते हैं उनको रक्त दे सकता है, ब्लड दे सकता है। ए ग्रुप वाले को भी, ए बी ग्रुप वाले को भी, बी ग्रुप वाले को भी और ओ ग्रुप वाले को भी, इसलिए इसका नाम दिया गया है सर्वदाता। अगर बात करें कि ब्लड ग्रुप की मतलब आविष्कार या खोज किसने किया, तो वो क्या था? कार्ल, कार्ल लैंडस्टीनर ने, लैंडस्टीनर ने। किस ईयर में किया था? तो ये क्या था? 1900 में। निम्नलिखित में से कौन कठोरतम धातुएं हैं? सोना और प्लेटिनम, प्लेटिनम और लोहा, हीरा और प्लेटिनम या सोना और हीरा। देखिए, जो हीरा और प्लेटिनम है ये कठोरतम धातुएं हैं। अगर हीरे की बात करें तो जो भी पृथ्वी पर अब तक तत्व मिले हैं, एलिमेंट मिले हैं, उनमें सबसे कठोरतम धातु है हीरा, उसके बाद है प्लेटिनम। जब किसी बोतल में पानी भरा जाता है और उसे जमने दिया जाता है तो बोतल टूट जाती है, क्योंकि पानी जमने पर फैलता है, पानी गर्म करने पर फैलता है, बोतल हिमांक पर सिकुड़ती है या बोतल के बाहर का तापक्रम अंदर से ज़्यादा होता है। देखिए, जब किसी बोतल में पानी या फिर कोई भी लिक्विड भरा जाता है और उसे जमने दिया जाता है तो बोतल टूट जाती है, क्योंकि पानी जो है या फिर लिक्विड जमने पर फैलता है। फैलता क्यों है? क्योंकि उसका आयतन बढ़ जाता है। लेकिन बोतल का या फिर जिस पार्ट, जिस भी पोट में, जिस भी बर्तन में हम उसको जमा रहे हैं उसका आयतन तो सेम रहता है, लेकिन पानी का जो है या फिर लिक्विड का जो आयतन है वो बढ़ जाता है, इसलिए जो बोतल है वो टूट जाती है। हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा खनिज आवश्यक है? देखिए, जो पोटेशियम होता है वो हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए सहायक होता है, जबकि जो सोडियम है वो ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में सहायक होता है। सूची वन को सूची सेकंड से मिलाना है और हमें सही उत्तर देना है कूट से। देखिए, लैक्टिक अम्ल एक तरफ अम्ल दिए गए हैं, दूसरी तरफ इनके प्राकृतिक स्रोत दिए गए हैं। देखिए, जो लैक्टिक अम्ल है वो किसमें मिलता है? वो दूध में मिलता है। एसिटिक अम्ल की बात करें तो सिरके में मिलता है। साइट्रिक अम्ल जो है वो नींबू में मिलता है। ब्यूटाइरिक अम्ल जो है वो दुर्गंध युक्त मक्खन में मिलता है। तो सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन होगा थ्री फोर, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा इसका। क्या कहता है अगला क्वेश्चन? वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर घटती है। देखिए, जो एटमॉस्फेयर में जलवाष्प की मात्रा यानी कि जो वाटर वेपर्स की मात्रा होती है वो भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर घटती रहती है। सूची वन को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। एक तरफ जो है केंद्र दिए गए हैं, दूसरी तरफ उद्योग दिए गए हैं, तो हमें बताना है कि कौन सा केंद्र किस उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। चलिए देखते हैं। देखिए, जो सहारनपुर है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? लकड़ी पर नक्काशी के लिए प्रसिद्ध है। मेरठ जो है वो खेल का सामान के लिए प्रसिद्ध है।
मुरादाबाद पीतल का सामान के लिए प्रसिद्ध है और बरेली जो है वो तीली उद्योग के लिए, दिया सलाई उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। तो सही आंसर कौन सा होगा इसका? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? रानीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य चित्रकूट में है, बिल्कुल सही। महावीर स्वामी वन्यजीव अभ्यारण्य ललितपुर में, बिल्कुल सही। सोहागीबुरवा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है महाराजगंज में है, बिल्कुल सही। कतरनिया घाट वन्यजीव अभ्यारण्य पीलीभीत, ये गलत है क्योंकि ये जो है ये है बहराइच में, बहराइच में। तो ऑप्शन नंबर डी गलत हो जाएगा इसमें। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है, उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र कहाँ अवस्थित है? तो उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में, जिसका पुराना नाम जो है वो इलाहाबाद था, लेकिन अब चेंज करके क्या कर दिया गया है, प्रयागराज। प्रदेश में अवनालिका अपरदन से सबसे अधिक प्रभावित जिला है कौन सा? गोरखपुर, इटावा, मेरठ, फर्रुखाबाद। तो देखिए जो इटावा है वो सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश में अवनालिका अपरदन से सबसे अधिक प्रभावित जिला है इटावा। उत्तर प्रदेश में राज्य सूचना आयोग का गठन कब किया गया? तो ये किया गया वर्ष 2005 में, 14 सितंबर, 14 सितंबर 2005 में किया गया। और इसके जो पहले राज्य सूचना आयुक्त थे वो कौन थे? न्यायाधीश, न्यायाधीश M S, M S Khan. ये जो हैं उत्तर प्रदेश के पहले राज्य सूचना आयुक्त थे। अशोक के किस शिलालेख से कलिंग युद्ध का वर्णन प्राप्त होता है? ग्यारहवां शिलालेख, बारहवां शिलालेख, तेरहवां या फिर चौदहवां? देखिए जो तेरहवां शिलालेख है उससे अशोक के कलिंग युद्ध का वर्णन प्राप्त होता है। साथ ही साथ अशोक ने जो धर्म परिवर्तन किया था, धर्म परिवर्तन, उसका भी पता चलता है हमें तेरहवें शिलालेख से। और अशोक के जो पड़ोसी राजा थे, पड़ोसी राजा, उनके बारे में भी जानकारी मिलती है। अलाउद्दीन द्वारा नियुक्त अधिकारी जो वस्तुओं का परमिट जारी करता था कहलाता था। देखिए जो अलाउद्दीन द्वारा नियुक्त अधिकारी थे उनमें से जो वस्तुओं का परमिट जारी करता था उसे क्या कहते थे? परवाना नवीस। देखिए जो सहना मंडी था, सहना ए मंडी, ये मंडी जो थी अनाज की मंडी जो होती थी उसका अधीक्षक होता था। बरीद जो है वो बाजारों का निरीक्षण करता था, लेकिन जो परमिट जारी करने का काम था वो था परवाना नवीस का। ब्लू वाटर पॉलिसी किसकी नीति थी? Alfonso de Albuquerque, Francisco de Almeida, Nuno da Cunha या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए जो ब्लू वाटर पॉलिसी थी वो थी फ्रांसिस्को डी अल्मीडा की। जो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा था ये पुर्तगाली, पुर्तगाली पुर्तगाली वायसराय था, पहला पहला पुर्तगाली वायसराय था। इसने क्या किया था कि जो हिंद महासागर पर ये चाहता था कि जो पुर्तगालियों का एकाधिकार रहे, इसलिए इसने बड़े-बड़े जो है फोर्ट बनाए, जिनका उद्देश्य मतलब ये नहीं था कि वो सुरक्षा की दृष्टि से नहीं बनाए गए थे, वो पुर्तगालियों का हिंद महासागर पे एक एकाधिकार होने की वजह से बनाए गए थे। इसी को नाम दिया गया ब्लू वाटर पॉलिसी। इसके लिए कौन जिम्मेदार था? Francisco de Almeida. अभिज्ञान शाकुंतलम का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था? देखिए विलियम जोन्स ने किया था। अभिज्ञान शाकुंतलम का अंग्रेजी में अनुवाद किस ईयर में किया था? तो ये किया था सत्रह सौ नवासी में विलियम जोन्स ने। अगर बात करें कि अभिज्ञान शाकुंतलम किसने लिखी थी, तो ये लिखी थी कालिदास ने, कालिदास ने लिखी थी। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह स्वधर्म और राजस्व के लिए लड़ा गया राष्ट्रीय संघर्ष था, ये किसका कथन है? देखिए विनायक दामोदर सावरकर का कथन है कि जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह था वो जो राष्ट्रीय संघर्ष था वो स्वधर्म और राजस्व के लिए लड़ा गया था। तो ये कहा था विनायक दामोदर सावरकर ने। ड्रोकेंसबर्ग पर्वत कहाँ अवस्थित है? नामीबिया में, दक्षिण अफ्रीका में, बोत्सवाना में या फिर जाम्बिया में? देखिए जो ड्राकेंसबर्ग पर्वत है वो है दक्षिण अफ्रीका में। ऑप्शन नंबर इसका बी सही होगा, दक्षिण अफ्रीका में है ड्रोकेंसबर्ग पर्वत। सूची वन को सूची सेकंड से सुमेलित करना है और हमें फिर सही आंसर बताना है। देखिए एक तरफ जो है वो मैदान के प्रकार दिए गए हैं और दूसरी तरफ कि वो कैसे बनते हैं, निर्माण स्थल उनके जो है वो बताए गए हैं। चलिए मैचिंग करते हैं। देखिए जो कास्ट के मैदान है वो बनते हैं चूने, चूने के प्रदेशों में। कास्ट के मैदान जो है वो चूने के प्रदेशों में। अगर आपको ये आता है तो आप इसका आसानी से आंसर लगा लेंगे। देखिए फोर्थ नंबर बस एक ही में सही है, ऑप्शन नंबर सी में। चलिए आगे के ये देख लेते हैं। लोएस मैदान जो है वो वायु के निक्षेपण स्थल में बनते हैं। समप्राय मैदान अपरदन द्वारा ऊंचे भूभागों के घिसने से बनते हैं, जबकि जो जलोढ़ मैदान है वो नदियों के मैदानी भाग में बनते हैं। इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। सतपुड़ा श्रेणियां किन नदियों के मध्य अवस्थित है? नर्मदा एवं ताप्ती, माही एवं नर्मदा, माही एवं चंबल, चंबल एवं केन। देखिए जो सतपुड़ा श्रेणी है वो नर्मदा और ताप्ती के बीच में अवस्थित है। सबसे पहले आती है नर्मदा नदी, नर्मदा नदी, फिर यहाँ पर होती है सतपुड़ा श्रेणी, सतपुड़ा श्रेणी और सबसे नीचे होती है ताप्ती। तो एक तरह से देखा जाए तो जो सतपुड़ा श्रेणी है वो नर्मदा के दक्षिण में और ताप्ती के उत्तर में अवस्थित है। कवारत्ती राज, राजधानी है अरुणाचल प्रदेश की, लक्षद्वीप की, दमन एवं दीव की या फिर दादरा एवं नागर हवेली की। देखिए जो कवारत्ती राजधानी है वो है लक्षद्वीप की। अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? ईटानगर।
दमन एवं दीव की दमन है। दादरा एवं नागर हवेली की राजधानी क्या है? सिलवासा। सिलवासा। निम्नलिखित चट्टानों में से किसमें कोयले के विशाल भंडार हैं? देखिए जो गोंडवाना चट्टान है उसमें जो है वो कोयले के विशाल भंडार हैं और जो भारत के प्रमुख कोयला भंडार क्षेत्र हैं कौन कौन से? दामोदर घाटी जैसे हो गई, दामोदर घाटी, दूसरी बराकर घाटी हो गई, बराकर घाटी, महानदी घाटी हो गई और गोदावरी घाटी हो गई। ये चारों जो हैं ये पड़ते हैं किसमें? गोंडवाना चट्टानों में पड़ते हैं और ये जो है कोयले के बहुत अच्छे भंडार हैं। नदी द्वारा निर्मित स्थलाकृति नहीं है। वी आकार की घाटी, तटबंध, अंधी घाटी या फिर जलोढ़ पंख। देखिए जो अंधी घाटी है वो नदी द्वारा निर्मित स्थलाकृति नहीं है, ये भूमिगत, जो भूमिगत जल होता है, भूमिगत जल के द्वारा बन, बनती है अंधी घाटी स्थलाकृति, जबकि जो वी आकार की घाटी है, तटबंध और जलोढ़ पंख, ये तीनों जो हैं वो नदी के द्वारा निर्मित होने वाली स्थलाकृति हैं। सूची वन को सूची सेकंड से मिलाइए और सही उत्तर बताइए। देखिए एक तरफ मरुस्थल दिए गए हैं, दूसरी तरफ दिए गए हैं देश, तो हमें बताना है कि कौन सा मरुस्थल किस देश में है। सिम्पसन, देखिए सिम्पसन जो है वो ऑस्ट्रेलिया में है। रब अल खाली ये है सऊदी अरब में। कालाहारी की बात करें तो कालाहारी जो है बोत्स बोत्सवाना में है और सोनोरन जो है वो संयुक्त राज्य अमेरिका में है। तो सही ऑप्शन हो जाएगा two three four one, option number B सही है इसका। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। स्टेटमेंट दी गई हैं दो। पहली है जायरे नदी मकर रेखा को दो बार काटती है, बिल्कुल गलत है, क्योंकि जो जायरे नदी है वो विषुवत रेखा को काटती है दो बार। दूसरी स्टेटमेंट है लिम्पोपो नदी विषुवत रेखा को दो बार काटते हुए पार करती है, ये भी गलत है, क्योंकि जो लिम्पोपो नदी है ये मकर रेखा को दो बार काटती है। देखिए ये दोनों दोनों जो हैं वो इंटरचेंज कर दिए गए हैं। जायरे नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है, जबकि जो लिम्पोपो नदी है वो मकर रेखा को दो बार काटती है। दोनों ही जो दक्षिण अफ्रीका है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में बहती हैं दोनों नदी, जायरे और लिम्पोपो, इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ना तो फर्स्ट सही है और ना ही सेकंड सही है। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? नीपर नदी, काला सागर, देखिए जो नीपर नदी है वो काला सागर में गिरती है, बिल्कुल सही है ये। डोन नदी कैस्पियन सागर में नहीं गिरती। यूराल नदी जो है वो कैस्पियन सागर में गिरती है गिरती है, बिल्कुल सही। एब्रो नदी जो है वो भूमध्य सागर में गिरती है, ये भी सही है। तो इसमें से जो डोन नदी है वो कैस्पियन सागर में नहीं गिरती, कौन से सागर में गिरती है वो? अजोव सागर में गिरती है। डोन नदी अजोव सागर में गिरती है।
लेकिन यहाँ पर दिया हुआ है कि डोन नदी कैस्पियन सागर में गिरती है, इसलिए बी आंसर जो है, बी ऑप्शन जो है वो सही सुमेलित नहीं है, बाकी तीनों जो है वो सही सुमेलित हैं। निम्नलिखित में से किसे लघु यूरोप के नाम से जाना जाता है? इटली, जर्मनी, फ्रांस और रूस। देखिए जो फ्रांस है उसको लघु यूरोप के नाम से जाना जाता है भूमि, भूमि और जलवायु की दृष्टि से, भूमि और जलवायु की दृष्टि से किसको? फ्रांस को लघु यूरोप के नाम से जाना जाता है। यूरोप महाद्वीप में केवल फ्रांस एक ऐसा देश है जो खाद्यान्न, खाद्यान्न में आत्मनिर्भर है और फ्रांस को जो है वो किसानों का देश भी कहा जाता है, किसानों का देश। देखिए ये सारे क्वेश्चंस जो हैं वो UPPCS के बिल्कुल पैटर्न को देखकर ही बनाए गए हैं और उसी अकॉर्डिंग उसमें अरेंज किए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, कनाडा में वनों की लकड़ियां काटने वाले को कहा, क्या कहा जाता है? देखिए जो कनाडा में जो वनों की लकड़ियां काटते हैं उनको कहा जाता है लंबर जैक, लंबर जैक। फजेंडा किन्हें कहते हैं? फजेंडा जो है वो ब्राजील में, ब्राजील में जो कहवा, कहवा होता है, कहवा के बागान, कहवा के बागानों को कहा, क्या कहा जाता है? फजेंडा, ब्राजील में। सूची वन को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए और जो कूट दिए गए हैं उनसे सही उत्तर का चयन कीजिए। देखिए एक तरफ जो है परियोजना दी गई है, दूसरी तरफ दिए गए हैं राज्य की कौन सी परियोजना किस राज्य में है। आइए बात करते हैं। जो नागार्जुन परियोजना है कहाँ पर है नागार्जुन परियोजना? ये है आंध्र प्रदेश में। शरावती परियोजना कहाँ पर है? कर्नाटक में, ठीक है। अगर नापता जागरी की परियोजना बात करें, नापता जागरी परियोजना कहाँ पर है? तो ये हिमाचल प्रदेश में है। उरी सेकंड परियोजना, उरी सेकंड परियोजना कहाँ पर है? तो ये जम्मू कश्मीर में है। अगर सही ऑप्शन की बात करें तो थ्री फोर, देखिए नागार्जुन परियोजना फोर्थ नंबर पर आती है हमारी, और उसके बाद में शरावती परियोजना जो है वो थ्री, यानी कि इसका बी आंसर सही होगा फोर थ्री टू वन। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? बुक्सा उत्तराखंड में पाई जाती है। देखिए ये जनजातियां हैं इधर और इधर जो है इनके प्रदेश हैं, मतलब कहाँ पर निवास क्षेत्र है इनके। बुक्सा उत्तराखंड की जनजाति है। खरवार छत्तीसगढ़ की नहीं है। मारिया मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की राज, जनजाति है। गरासिया जो है वो राजस्थान की जनजाति है। अब बात करें खरा, जो खरवार जनजाति है कहाँ पर पाई जाती है, तो ये उत्तर प्रदेश के, उत्तर प्रदेश के मिर्ज़ापुर जिले में पाई जाती है। मिर्ज़ापुर जिले में पाई जाती है खरवार जनजाति। तो ऑप्शन नंबर बी गलत है यहाँ पर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? देखिए एक तरफ क्या है, ये क्या है, ये स्थानीय हवा दी गई है और इनके चलने के स्थान दिए गए हैं कि जो स्थानीय हवाएं हैं तो ये कहाँ पर चलती हैं। सिमूम अरब के रेगिस्तान में चलती है, बिल्कुल सही है।
टेम्पोरल जापान में चलती है, ये गलत है क्योंकि ये मध्य अमेरिका में चलती है, मध्य अमेरिका की ये स्थानीय पवन है टेम्पोरल। सामुन ईरान और इराक में चलती है। सीस्टन पूर्वी ईरान की स्थानीय जो है हवा है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी गलत है, टेम्पोरल। सागरीय जलधाराओं की उत्पत्ति एवं उनकी गति को प्रभावित करने हेतु कौन से कारक उत्तरदायी हैं? पृथ्वी का परिभ्रमण, गुरुत्वाकर्षण, तापक्रम, वाष्पीकरण। देखिए जो सागरीय जलधाराओं की उत्पत्ति और उनकी गति को प्रभावित करने हेतु जो कारक हैं तो वो कौन कौन से हैं? ये चारों कारक हैं। तो ऑप्शन नंबर इसमें डी सही है, क्योंकि जो पृथ्वी का परिभ्रमण है वो भी गुरुत्वाकर्षण और तापक्रम, वाष्पीकरण, ये चारों जो हैं ये सागरीय जलधाराओं की उत्पत्ति और उनकी गति को प्रभावित करते हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर डी सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सी गर्म जलधारा है? आयोशिवो धारा, कैलिफोर्निया की धारा, हम्बोल्ट धारा या क्यूरोशिवो की धारा। सबसे पहली बात तो ये जो चारों ऑप्शन दिए गए हैं ये प्रशांत महासागर की जलधाराएं हैं, चारों जो ऑप्शन है। इसमें से जो क्यूरोशिवो धारा है ये गर्म जलधारा है, जबकि आयोशिवो धारा, कैलिफोर्निया की धारा, हम्बोल्ट की धारा, ये जो है तीनों ठंडी जलधाराएं हैं। अगर आयोशिवो धारा की बात की जाए तो इसको क्यूराइल, क्यूराइल की धारा भी बोलते हैं, क्यूराइल धारा भी बोलते हैं इसको, आयोशिवो की धारा को। हम्बोल्ट की धारा को पेरू, पेरू की धारा भी बोलते हैं, पेरू की धारा भी बोलते हैं हम्बोल्ट की धारा को। इसमें ऑप्शन नंबर डी गलत है क्योंकि क्यूरोशिवो जो है वो गर्म जल धारा है। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? पापुआन, पेरू, बुशमैन, कालाहारी, पुनन, बोर्नियो, किर्गिज, मध्य एशिया। देखिए ये जो है इधर जो दी गई हैं ये हैं जनजाति, और जो इधर दिए गए हैं इनके प्रदेश दिए गए हैं। जो पापुआन है ये पेरू में नहीं पाई जाती, बल्कि ये New Papua Guinea, New Papua Guinea द्वीप में मिलती है पापुआन जो जनजाति है। तो ऑप्शन नंबर ए गलत है। जो बुशमैन है वो कालाहारी क्षेत्र मरुस्थल में पाई जाती हैं। पुनन जो है, पुनन जनजाति वो बोर्नियो द्वीप में पाई जाती है। खिरगीज जो है वो मध्य एशिया में पाई जाती है। सूची वन को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन करना है हमें। एक तरफ देश दिए गए हैं, दूसरी तरफ उनके जो उपनाम है वो दिए गए हैं। देखिए म्यांमार को क्या कहा जाता है? म्यांमार को कहा जाता है स्वर्ण पैगोडा का देश। जापान को क्या कहा जाता है? सूर्योदय का देश। फिनलैंड की बात की जाए तो इसको कहा जाता है झीलों का देश। ईरान को कहा जाता है आर्यों का देश। तो सही आंसर क्या होगा? सही आंसर होगा two one four three, option number बीस का सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह भारत के पश्चिमी तट पर अवस्थित नहीं है। कांडला, मरमुगोवा, पारादीप या मुंबई। देखिए जो पारादीप है ये भारत के पश्चिमी तट पर अवस्थित नहीं है, ये पूर्वी तट पर है। अगर बात की जाए कहाँ पर है ये, कटक से कटक से 100 किलोमीटर दूर है, ये 100 किलोमीटर दूर है। अगर कटक की बात की जाए तो उड़ीसा में है। उड़ीसा कहाँ पर पड़ता है? ये भारत के जो पूर्वी तट पर पड़ता है। कांडला, मरमुगोवा, मुंबई ये तीनों जो हैं भारत के पश्चिमी तट पर अवस्थित हैं। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे, अनुपाती न्याय से तात्पर्य है। अनुपाती न्याय से क्या तात्पर्य है? सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय, सामाजिक और आर्थिक न्याय या फिर सामाजिक आर्थिक और राजनीतिक न्याय। देखिए जो अनुपाती न्याय से तात्पर्य है सामाजिक यानी कि सोशल और आर्थिक यानी कि इकोनॉमिकल जस्टिस न्याय, सामाजिक और आर्थिक न्याय। ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसमें। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाया जाना संबंधित प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? ब्रिटेन, संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया या फिर कनाडा। देखिए जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को पद से हटाया जाना, ये प्रावधान लिया है हमने कहाँ से? संयुक्त राज्य अमेरिका से। यहाँ से और भी प्रावधान हमने लिए गए लिए हैं, जैसे मूल अधिकार, मूल अधिकार, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, न्यायपालिका की स्वतंत्रता की स्वतंत्रता और इसके अलावा कौन सा लिया गया है? इसके अलावा लिया गया है महाभियोग, राष्ट्रपति पर महाभियोग प्रक्रिया, भियोग। तो ये भी हमने जो है मूल अधिकार, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, महाभियोग, ये तीनों भी हमने राज्य संयुक्त राज्य अमेरिका से ही लिए हैं। छठी अनुसूची में वर्णित राज्यों में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं है? असम, त्रिपुरा, मणिपुर, मेघालय। तो इसमें मणिपुर शामिल नहीं है, जबकि असम, त्रिपुरा, मेघालय और मिजोरम, मिजोरम इन चारों राज्यों के जो जनजातीय क्षेत्र हैं उनके प्रशासन के बारे में प्रावधान दिए गए हैं छठी अनुसूची में। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? प्रारूप समिति डॉक्टर बी आर अंबेडकर बिल्कुल सही है। मौलिक अधिकार उप समिति सरदार वल्लभ भाई पटेल, ये गलत है क्योंकि ये जे बी जे बी कृपलानी, कृपलानी के अंडर बनाई गई थी ये समिति, मौलिक अधिकार उप समिति। प्रक्रिया नियम समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सही है। संघीय संविधान समिति जवाहरलाल नेहरू, ये बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन नंबर इसमें बी जो है वो सही सुमेलित नहीं है। संविधान के किस भाग को भारत का मैग्ना कार्टा की संज्ञा दी जाती है? प्रस्तावना, मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य या राज्य के नीति निदेशक तत्व। देखिए जो मौलिक अधिकार हैं तो इसको भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। मौलिक अधिकारों का वर्णन जो है संविधान के भाग किसमें, भाग तीन में किया गया है, भाग तीन में, और अनुच्छेद, अनुच्छेद बारह से 35 के बीच में जो है मौलिक अधिकारों का प्रावधान किया गया है और इनको भारत का मैग्ना कार्टा की संज्ञा दी जाती है। प्रोटेम स्पीकर सामान्यतः किसे नियुक्त किया जाता है? तो जो नवनिर्वाचित लोकसभा के जो वरिष्ठतम सदस्यों में से एक को प्रोटेम स्पीकर जो है वो नियुक्त किया जाता है। इसका कार्य क्या होता है? जब तक स्थायी अध्यक्ष चुन नहीं लिया जाता तब तक ये जो लोकसभा के सदस्य होते हैं, जो नवनिर्वाचित इलेक्टेड मेंबर होते हैं, उनको ये शपथ दिलवाता है प्रोटेम स्पीकर। राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस अनुच्छेद के तहत वर्णित है? तो देखिए अनुच्छेद 123 के तहत जो है राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है। उपराष्ट्रपति के चुनाव में निम्नलिखित में से किसकी भागीदारी होती है? तो संसद के सभी सदस्यों के। संसद में कौन कौन आता है? राज्यसभा और लोकसभा, और उसके सभी सदस्य कौन कौन से? जो इलेक्टेड हैं वो भी और जो मनोनीत किए गए हैं वो भी। तो इसमें आ जाते हैं उपराष्ट्रपति के चुनाव में। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित है? देखिए इसमें हमें ये बताना है कौन सा सही सुमेलित है। तो इसमें से जो अनुच्छेद 43 बी है ये सहकारी समितियों को प्रोत्साहन के बारे में प्रावधान करता है अनुच्छेद 43 बी। अगर अनुच्छेद 40 की बात बात की जाए तो इसमें जो है वो ग्राम पंचायतों का गठन, ग्राम पंचायतों का गठन बताया गया है। अनुच्छेद 45 क्या है? इसमें जो बाल पूर्व बाल पूर्व व्यवस्था की गई है, उनकी शिक्षा की व्यवस्था की गई है बालकों की। अनुच्छेद 47 में जो है वो पोषाहार पोषाहार कि पौष्टिक भोजन कैसे मिले और साथ में जीवन जीवन स्तर में कैसे सुधार हो, जीवन स्तर में सुधार, ठीक है, इसके बारे में प्रावधान किए गए हैं। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? देखिए एक तरफ जो है गवर्नर जनरल दिए गए हैं, दूसरी तरफ जो है सुधार दिए गए हैं। तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक ठगी प्रथा का अंत किया इन्होंने, बिल्कुल सही है। होर्डिंग प्रथम जो थे उन्होंने नर बलि प्रथा का प्रथा को समाप्त किया, बिल्कुल सही है। कॉर्नवालिस शिशुवध, ये गलत है, ये सुमेलित नहीं है। एलन बरो दास प्रथा का अंत किया था। जो शिशुवध था ये किया था जॉन शोर, जॉन शोर जो गवर्नर जनरल थे उन्होंने शिशुवध प्रथा का अंत किया था। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी गलत है। फ्रांसीसियों ने भारत में अपनी पहली कोठी कहाँ स्थापित की थी? देखिए जो कोठी वर्ड है ये फैक्ट्री के लिए यूज किया गया है। कहाँ स्थापित की थी? सूरत, मसूलीपट्टनम, पौंडीचेरी या फिर चंद्रनगर। तो फ्रांसीसियों ने जो अपनी पहली फैक्ट्री लगाई थी वो लगाई थी सूरत में। किस ईयर में लगाई थी? ये लगाई थी इन्होंने सोलह सौ अड़सठ में। जबकि जो दूसरी फैक्ट्री लगाई थी या दूसरी कोठी स्थापित की थी वो की थी मसूलीपट्टनम में। किस ईयर में? सोलह सौ सोलह में। प्रथम भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना कब की गई? देखिए, जो प्रथम भारतीय महिला विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी 1906 में की गई थी। कहाँ पर? बम्बई में। बम्बई जिसका आज नाम जो है वो मुंबई है। उन्नीस सौ में किसने की थी? तो ये की थी डी के डी के कर्वे ने स्थापना की थी प्रथम भारतीय महिला विश्वविद्यालय की। सूची वन को सूची सेकंड से हमें सुमेलित करना है। एक तरफ जो है विद्रोह दिए गए हैं, दूसरी तरफ जो है उनके वर्ष बताए गए हैं, तो हमें इसमें मैचिंग करनी है। देखिए, जो कूका विद्रोह था वो किस ईयर में हुआ था? वो हुआ था 1840 में। तो अगर हमें ये पता है तो ऑप्शन नंबर ए और सी में से हम इसे एलिमिनेट कर सकते हैं। संथाल विद्रोह जो है वो किस ईयर में हुआ था? तो वो हुआ था 1855 और छप्पन में। खासी विद्रोह, खासी विद्रोह किस ईयर में हुआ था? तो ये हुआ था 1828 में। और रंपा विद्रोह जो है वो हुआ था अट्ठारह में। तो ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगर बात की जाए कि कूका कहाँ पर हुआ था, कूका विद्रोह जो हुआ था वो पंजाब में हुआ था। संथाल विद्रोह कहाँ पर हुआ था? ये बिहार में हुआ था। खासी विद्रोह ये मेघालय में हुआ था, मेघालय में। और रंपा विद्रोह जो है ये आंध्र प्रदेश में हुआ था, आंध्र प्रदेश में हुआ था। नीचे दिए गए कूट का उपयोग करते हुए निम्नलिखित घटनाओं को सही कालानुक्रम यानी कि टाइम के अकॉर्डिंग क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में निर्दिष्ट कीजिए। चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? चंपारण सत्याग्रह ये हुआ था 1917 में। रोलेट एक्ट के विरुद्ध सत्याग्रह कब हुआ था? 1919 में। असहयोग आंदोलन 1920 में हुआ था। अगर होम रूल आंदोलन की बात की जाए तो ये कब हुआ था? 1916 में। तो सही सीक्वेंस क्या होगी इसकी? फोर वन टू थ्री। तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? देखिए, जो ये हैं, ये जो हैं ये पत्र पत्रिका दिए गए हैं और इनकी भाषा दी गई है। प्रताप जो है वो हिंदी में छपता था, बिल्कुल सही है। बंगाली जो थी मैगजीन वो अंग्रेजी में छपती थी। मद्रास स्टैंडर्ड अंग्रेजी में छपता था, ये गलत है क्योंकि ये हिंदी में छपता था। और इसका जो प्रकाशन वर्ष था वो था 1914। और इसे कौन प्रकाशित करता था? तो एनी बेसेंट द्वारा ये प्रकाशित किया जाता था, एनी बेसेंट द्वारा Madras standard. Option number C गलत है इसमें। अल हिलाल ये जो है उर्दू का, उर्दू की पत्रिका थी। सूची वन को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए और सही उत्तर का चयन कीजिए। देखिए, एक तरफ संस्था दी गई है, दूसरी तरफ उनके स्थापना वर्ष दिए गए हैं, तो हमें इनका मैचिंग करना है सही। तो इंडियन लीग की जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? वो हुई थी 1875 में। अगर बम्बई एसोसिएशन की बात की जाए तो इसकी स्थापना हुई थी अट्ठारह में। पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना हुई थी 1870 में। मद्रास महाजन सभा की स्थापना हुई थी अट्ठारह में। इस तरह से देखा जाए तो इसका आंसर सही होगा two three four one, option number B सही होगा इसका। मूल कर्तव्यों के संबंध संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए स्टेटमेंट है तीन। भारतीय संविधान के भाग पाँच में वर्णित हैं। देखिए मूल कर्तव्य जो है वो भारतीय संविधान के भाग पाँच में वर्णित नहीं है, इसलिए ये गलत है। ये है भाग फोर्थ ए में वर्णित। स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर इन्हें जोड़ा गया था, बिल्कुल सही है, मूल अधिकार में नहीं थे, इन्हें स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर जोड़ा गया था। चवालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ा गया था, ये गलत है क्योंकि इन्हें बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा 1976 में जोड़ा गया था, 1976 में जोड़ा गया था। तो इसमें से केवल स्टेटमेंट सेकंड सही है, तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसका, बाकी सब गलत है। भारतीय संविधान में संविधान संशोधन वर्णित है, अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ अड़सठ या फिर दो सौ अस्सी। देखिए जो भारतीय संविधान में कि कोई अमेंडमेंट हो सकता है किसी आर्टिकल में, तो वो दिया गया है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में। इसके तहत संसद जो है वो किसी भी अधिनियम में संशोधन कर सकती है। ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा। निम्नलिखित में से कौन संघीय व्यवस्था की विशेषताएं हैं? दोहरी सरकार, लिखित संविधान, संविधान की सर्वोच्चता, स्वतंत्र न्यायपालिका। देखिए जो दोहरी सरकार, लिखित संविधान, संविधान की सर्वोच्चता और स्वतंत्र न्यायपालिका हैं, चारों की चारों संघीय व्यवस्था की विशेषताएं हैं। तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ चारों ही जो है ये संघीय व्यवस्था की विशेषताएं हैं, तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा इसमें। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत वित्त आयोग के गठन की बात की गई है? अनुच्छेद तीन सौ, दो सौ छप्पन, दो सौ अस्सी, दो सौ बयासी या फिर तीन सौ। देखिए अनुच्छेद 280 के तहत भारतीय संविधान में वित्त आयोग के गठन की बात की गई है। इसको आ, कौन गठन करता है इसका? राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो है प्रत्येक पांचवें वर्ष में इसका गठन करता है। अभी जो है फिलहाल वर्तमान में पंद्रवा पंद्रवा वित्त आयोग जो है वो कार्यरत है, पंद्रवा वित्त आयोग। और उसके अध्यक्ष कौन है? उसके अध्यक्ष हैं एन के सिंह। एन के सिंह जो हैं उसके अध्यक्ष हैं। निम्नलिखित समितियों या आयोगों में से कौन केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित नहीं है? राजमन्नार समिति, सरकारिया आयोग, दिनेश गोस्वामी समिति या एम एम पुंछी आयोग। देखिए जो दिनेश गोस्वामी समिति है ये चुनाव सुधार से संबंधित है, चुनाव सुधार से। जबकि जो राजमन्नार समिति है, सरकारिया आयोग और एम एम पुंछी आयोग, ये तीनों जो हैं ये केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित है। क्या कहता है अगला क्वेश्चन? राज्य सूची के किस राज्य सूची के किस विषय पर आपातकाल की स्थिति में संसद को कानून बनाने की शक्ति किस अनुच्छेद में वर्णित है? देखिए, अनुच्छेद 350 के तहत जो संसद है, भारत की जो संसद है, वो आपातकाल की स्थिति में राज्य सूची के किसी विषय पर कानून बना सकती है। जनरली क्या होता है कि जो राज्य सूची के विषय हैं उस पर कोई राज्य सरकार ही कानून बना सकती है, लेकिन आपातकाल की स्थिति में अनुच्छेद 250 के तहत संसद को कानून बनाने की इसमें शक्ति दी गई है। सूची वन को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। देखिए, एक तरफ अनुच्छेद दिए गए हैं, दूसरी तरफ जो है प्रावधान दिए गए हैं कि कौन, किस अनुच्छेद में कौन से प्रावधान हैं। अनुच्छेद 356, देखिए 356 में क्या है, राष्ट्रपति शासन, राज्यों में राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है अनुच्छेद 356 के तहत। अनुच्छेद दो सौ बासठ के तहत राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय जो है जल विवाद का निपटारा किया जाता है। अनुच्छेद दो के तहत अंतर्राज्यीय परिषदों का गठन होता है। अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपात यानी कि नेशनल इमरजेंसी जो है वो घोषित की जा सकती है। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसमें। सूची वन को सूची सेकंड से सुमेलित करना है और नीचे दिए गए हमें कूट से सही उत्तर का चयन करना है। एक तरफ प्रावधान है और दूसरी तरफ अनुच्छेद दिए गए हैं। देखिए, राष्ट्रपति का कार्यपालक अधिकार ये किस अनुच्छेद में दिया गया है? अनुच्छेद तिरपन में दिया गया है। राष्ट्रपति का कार्यकाल जो है वो अनुच्छेद छप्पन में दिया गया है। राष्ट्रपति का निर्वाचन, राष्ट्रपति का निर्वाचन जो है वो अनुच्छेद चौवन में दिया गया है। और राष्ट्रपति पर महाअभियोग, देखिए राष्ट्रपति पर महाअभियोग अनुच्छेद जो इकसठ के तहत लगाया जा सकता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हो जाएगा हमारा सही बी, फोर वन फाइव थ्री। दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय की स्थापना निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में वर्णित है? देखिए, अनुच्छेद 231 के तहत दो या उससे अधिक राज्यों के लिए एक ही उच्च न्यायालय यानी कि एक ही हाई कोर्ट की स्थापना की जा सकती है। किसके तहत? अनुच्छेद 231 के तहत। मिजोरम राज्य के विशेष संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद उल्लिखित है? देखिए, जो मिजोरम राज्य के विशेष संदर्भ में यानी कि मिजोरम राज्य को एक विशेष दर्जा दिया गया है अनुच्छेद 371 जी के तहत। ऑप्शन नंबर इसका बी सही होगा। भारतीय संविधान में कुछ ऐसे राज्य हैं जिन्हें विशेष दर्जा दिया गया है अनुच्छेद के माध्यम से, जैसे जम्मू कश्मीर को 370 के तहत दिया गया था जो कि अब हटा लिया गया है, और मिजोरम को अनुच्छेद 371 जी के अनुसार दिया गया है विशेष दर्जा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में वर्णित है। देखिए, जो भारतीय संविधान का अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन है उसमें राज्य की राजभाषा या राज्य भाषाएं का वर्णन दिया गया है। तो ये भाग, भाग सत्रह में पड़ता है और अनुच्छेद, अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस से तीन सौ इक्यावन तक जो है वो राज्य की राज, राजभाषा और राज्य भाषाएं भाषाएं का प्रावधान किया गया है। बंगाल का गवर्नर जनरल निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा भारत का गवर्नर जनरल बना? तो देखिए, चार्टर अधिनियम 1833 के तहत जो बंगाल का गवर्नर जनरल था वो भारत का गवर्नर जनरल बना। ऑप्शन नंबर इसमें डी सही है। अगर बात करें कि भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था जो बंगाल का गवर्नर जनरल से प्रमोट हुआ था, तो वो था William William Bentinck. William Bentinck ऐसे पहले भारत के गवर्नर जनरल थे जो बंगाल के गवर्नर जनरल से प्रमोट हुए थे चार्टर अधिनियम 1833 के तहत। धन विधेयक से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। देखिए, दो स्टेटमेंट दी गई हैं धन विधेयक के संदर्भ में कि राज्यसभा या लोकसभा में कहीं भी पुनर्स्थापित किया जा सकता है। बिल्कुल गलत है, क्योंकि जो धन विधेयक होता है वो केवल लोकसभा में पुनर्स्थापित किया जा सकता है। इसे राज्यसभा अधिकतम छह माह तक के लिए रोक सकती है, ये भी गलत है, क्योंकि इसे केवल राज्यसभा जो है वो चौदह दिन के लिए, फोर्टीन डेज के लिए ही मैक्सिमम रोक सकती है। इस प्रकार दोनों ही स्टेटमेंट गलत है, ना तो ए सही, फर्स्ट सही है ना सेकंड सही है, तो ऑप्शन नंबर इसमें डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब बनाया गया? देखिए, जो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम था वो उन्नीस सौ बहत्तर में बनाया गया, जिससे कि जो वन्य जीव हैं उनका, उनकी रक्षा हो सके, उनकी तस्करी ना हो, अवैध व्यापार ना हो, इसलिए इसलिए जो है उन्नीस सौ बहत्तर में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम बनाया गया था। 2002 में 2002 में इसे संशोधित किया गया, संशोधित के लिए प्रस्ताव दिया गया था 2002 में, लेकिन जो पूरा काम हुआ वो हुआ 2003 में। लेकिन इसे अब नाम क्या दे दिया गया है? भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 2002। राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की स्थापना कब की गई थी? तो एनजीटी जो है, यानी कि राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की स्थापना की गई थी 2010 में, 18 अक्टूबर 18 अक्टूबर 2010 में जो है इसकी स्थापना की गई एनजीटी की। और एनजीटी को एक हाई कोर्ट का दर्जा जो है वो प्रदान किया गया है, हाई कोर्ट का दर्जा इसको प्रदान किया गया है। और इसका जो हेडक्वार्टर है तो वो दिल्ली में अवस्थित है। एनजीटी का जो हेडक्वार्टर है दिल्ली में अवस्थित है। इसके जो है चार क्षेत्रीय कार्यालय भी हैं। पहला विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया गया था? सबसे पहली बात तो यह है कि जो विश्व पर्यावरण दिवस है कब मनाया जाता है, तो ये पाँच जून को मनाया जाता है। अब बात करते हैं कि पहला कब मनाया गया था, तो ये पहला मनाया गया था उन्नीस सौ देखिए उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ बहत्तर में स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ, स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ। इस सम्मेलन में क्या कहा गया? इस सम्मेलन में कहा गया कि जो पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाएगा। उन्नीस सौ बहत्तर में ऐसा जो है संज्ञान लिया गया, ऐसा कहा गया। और ये पहल थी यूनेप की, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की एक पहल थी। और उन्नीस सौ बहत्तर में इसे मनाने के लिए कहा गया कि पाँच जून को जो है वो विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाएगा। लेकिन ये पहली बार जो है वो उन्नीस सौ चौहत्तर में मनाया गया। पौधे किस रूप में नाइट्रोजन ग्रहण करते हैं? तो देखिए जो पौधे हैं वो नाइट्रेट के रूप में, नाइट्रेट के रूप में नाइट्रोजन ग्रहण करते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका डी सही होगा। वे जातियां जो किसी समुदाय में प्रचुरता तथा जैव भार की अल्पता के बावजूद सामुदायिक अभिलक्षणों पर अपना प्रभाव दर्शाती हैं, कहलाती हैं कीस्टोन प्रजातियां। देखिए जो कीस्टोन प्रजातियां होती हैं वो किसी समुदाय में प्रचुरता तथा जैव भार की अल्पता के बावजूद सामुदायिक अभिलक्षणों पर अपना प्रभाव दर्शाती हैं। तो ऑप्शन नंबर इसमें बी सही है। अगर संकेतक प्रजातियों की बात की जाए, देखिए जो संकेतक प्रजाति होती हैं वो जलवायु परिवर्तन के आ, के तरफ जो है उत्तरदायी होती हैं, मतलब काफ़ी संवेदनशील प्रजाति होती है। अगर अम्ब्रेला प्रजातियों की बात की जाए तो ये वाइड रेंज वाली, वाइड रेंज वाली जो है प्रजातियां होती हैं। फाउंडेशन प्रजातियां वे होती हैं जो दूसरी प्रजातियों के जो है संरक्षण, संरक्षण के लिए योगदान देती हैं, भूमिका निभाती है, उन्हें फाउंडेशन प्रजातियां कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए दो स्टेटमेंट दी गई हैं। पारिस्थितिकी तंत्र पारिस्थितिकीय अध्ययन की आधारभूत इकाई है। इसमें अजैविक व जैविक दो, दोनों घटक होते हैं। बिल्कुल सही बात है। संपूर्ण जैवमंडल एक जटिल पारिस्थितिकी तंत्र है, ये भी सही है। तो इसमें दोनों स्टेटमेंट जो है सही है, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, फर्स्ट और सेकंड दोनों सही है। निम्नलिखित में से कौन प्राथमिक यानी कि प्राइमरी प्रदूषक नहीं है? ओजोन, अमोनिया, कार्बन मोनोऑक्साइड, उपयुक्त सभी। देखिए जो ओजोन है वो प्राथमिक प्रदूषक नहीं है। प्राथमिक प्रदूषक कौन से होते हैं? जो अपने मूल रूप में रहकर ही जो है पर्यावरण को प्रदूषित करते हैं, तो उन्हें क्या कहा जाता है? प्राथमिक प्रदूषक। तो ओजोन जो है वो द्वितीयक श्रेणी का यानी कि द्वितीयक प्रदूषक है, जबकि अमोनिया और कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो प्राथमिक प्रदूषक हैं। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? देखिए कपास की डस्ट से कौन सा रोग होता है? बिसिनोसिस।
गन्ने की धूल से कौन सा होता है? बैगासोसिस, दोनों सही हैं। सिलिका से कौन सा होता है? तो सिलिका से जो है वो सिलिकोसिस रोग होता है। कोयला कण से एंथ्राकोसिस रोग होता है। देखिए दोनों इंटरचेंज हो गए हैं, तो ये इसमें जो है थर्ड और फोर्थ दोनों ही सही सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन नंबर इसमें डी सही हो जाएगा, जबकि फर्स्ट और सेकंड जो है वो सही सुमेलित है, तो इसमें से डी सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कितने डेसिबल तक की ध्वनि मनुष्य के लिए हानिकारक नहीं है? तो देखिए जो 70 यानी कि 70 डेसिबल तक की जो ध्वनि होती है वो मनुष्य के लिए हानिकारक नहीं है, जबकि जो डब्ल्यू एच ओ है उसने कहा है कि जो 100 डेसिबल, डेसिबल से अधिक की जो ध्वनि है वो मनुष्य के लिए हानिकारक है, लेकिन जो प्रैक्टिकल देखा जाए तो 70 जो डेसिबल है वो मनुष्य के लिए हानिकारक नहीं है, इससे जो कम की है। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? सीसा मस्तिष्क, ये सही है। कार्बन मोनोऑक्साइड रक्त धाराएं सही है। एस्बेस्टस धूल फेफड़े पारा त्वचा, ये गलत है। देखिए जो सीसा है वो मस्तिष्क को प्रभावित करता है, यानी कि उससे मस्तिष्क से संबंधित जो है रोग होते हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड से रक्त धाराएं प्रभावित होती हैं। एस्बेस्टस जो धूल होती है उससे फेफड़े प्रभावित होते हैं। पारे से जो है वो उदर प्रभावित होता है, ना कि त्वचा। तो ऑप्शन नंबर इसमें डी सही हो जाएगा, ये सही सुमेलित नहीं है। निम्नलिखित वायु प्रदूषकों में से किसकी हीमोग्लोबिन से संयोजन क्षमता ऑक्सीजन से अधिक है? तो देखिए जो कार्बन मोनोऑक्साइड है उसकी हीमोग्लोबिन से संयोजन क्षमता ऑक्सीजन से अधिक है, और कितनी अधिक है? लगभग 300 गुना अधिक है, 300 गुना अधिक है। किसकी? कार्बन मोनोऑक्साइड की। जैव विविधता के कम होने के निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कारण उत्तरदायी हैं? जैव विविधता के कम होने के। जलवायु परिवर्तन सही, आवासों का विनाश ये भी सही है, विदेशी प्रजातियों का प्रवेश ये भी सही है। तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा, उपयुक्त सभी, क्योंकि ये तीनों जो हैं वो जैव विविधता को कम करने के कारक हैं। तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं। भारत में जैव विविधता संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया? तो देखिए जो भारत में जैव विविधता संरक्षण अधिनियम था वो वर्ष 2002 में पारित किया गया था कि जिससे जैव विविधता का संरक्षण किया जा सके। पौधे अपनी जड़ों द्वारा फास्फोरस किस रूप में ग्रहण करते हैं? तो देखिए जो पौधे होते हैं वो अपनी जड़ों के द्वारा फास्फोरस को ऑर्थोफॉस्फेट के रूप में ग्रहण करते हैं। ऑप्शन नंबर इसमें बी सही होगा।
लोलक की कालावधि यानी कि टाइम पीरियड किस पर निर्भर करती है? तो वो जो है लंबाई के ऊपर निर्भर करती है। लोलक की कालावधि जो टाइम पीरियड होता है वो लंबाई के ऊपर निर्भर करती है। तो ऑप्शन नंबर डी बी सही होगा इसमें, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? एनीमोमीटर वायु की चाल बिल्कुल सही है। अमीटर विद्युत धारा ये भी सही है। टैकियोमीटर दाबांतर ये गलत है। पायरोमीटर उच्च ताप। देखिए जो टैकियोमीटर है वो सर्वेक्षण के साथ, सर्वेक्षण के साथ दूरी, दूरी और उसका कोण कितना है यानी कि उन्नयन कितना है ये नापने में काम आता है टैकियोमीटर। तो इसलिए ऑप्शन नंबर सी सुमेलित नहीं है, बाकी सभी जो हैं वो सही सुमेलित हैं। भाप अंगार गैस यानी कि जो वाटर गैस होती है में किसका मिश्रण होता है? मीथेन और इथेन का, कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन का, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का, कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन का। देखिए जो भाप अंगार गैस होती है यानी वाटर गैस, उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण होता है, जबकि इसमें जो कार्बन डाइऑक्साइड है, वाटर हो गया एच टू ओ और नाइट्रोजन एन टू, ये जो है अशुद्धियों के रूप में, अशुद्धियों के रूप में भाप अंगार में शामिल होते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, जल और नाइट्रोजन। अगला क्वेश्चन है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को कथन ए और दूसरे को कथन आ, कारण, यानी कि दूसरे कथन को कारण आर कहा गया है। तो इसमें से हमें सही कूट निकालना है। देखिए पहला कथन पढ़ते हैं, अपमार्जक मैले कपड़ों से सरलतापूर्वक तेल एवं गर्द निकाल देते हैं। अपमार्जक यानी कि जो डिटर्जेंट पाउडर होते हैं वो मैले कपड़ों से सरलतापूर्वक तेल और गर्द निकाल देते हैं, सही है। अपमार्जक जल का पृष्ठ तनाव बढ़ा देते हैं, देखिए ये गलत है क्योंकि जो डिटर्जेंट पाउडर होते हैं वो जल का पृष्ठ तनाव घटा देते हैं, जिससे जो मैले कपड़े होते हैं वो आसानी से साफ हो जाते हैं। तो इसमें जो है ए सही है परंतु आर गलत है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। कार के इंजन में नोकिंग से बचने के लिए निम्न में से कौन प्रयोग में लाया जाता है? तो देखिए जो कार के इंजन में नोकिंग से बचने के लिए क्या प्रयोग में लाया जाता है? Tetra ethyl lead, option number C सही है इसमें। गति प्रेरक यानी कि पेस मेकर का कार्य होता है, क्या कार्य होता है पेस मेकर का? हृदय स्पंदन को समाजित करना, हृदय स्पंदन कम करना, हृदय स्पंदन बढ़ाना, हृदय में रुधिर प्रवाह तेज करना। देखिए जो पेसमेकर होते हैं उनका कार्य होता है कि जो हार्ट बीट होती है, हृदय स्पंदन होता है, उसको बढ़ाना। ऑप्शन नंबर इसमें डी सी सही है। देखिए जो पेसमेकर होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक तो होते हैं सिंगल रूम पेसमेकर और दूसरे होते हैं डबल रूम जो पेसमेकर हैं। तो ये दो प्रकार के होते हैं। तंबाकू की पत्तियों में सुगंध तथा स्वाद बढ़ाने में निम्नलिखित में से कौन जीवाणु उत्तरदायी है? तो बैसिलस, बैसिलस मेगाथेनियम माइकोकस, माइकोकस ये एक जीवाणु है जो तंबाकू की पत्तियों में सुगंध और स्वाद बढ़ाने में के लिए उत्तरदायी है। निम्नलिखित रोगों में से कौन जीवाणु द्वारा पैदा होता या होते हैं? हैजा, सुजाक, प्लेग या सिफिलिस। सही उत्तर हमें चुनना है। देखिए चारों रोग हैजा, सुजाक, प्लेग, सिफिलिस, ये चारों के चारों जो हैं जीवाणु द्वारा पैदा होते हैं, तो ऑप्शन नंबर इसमें डी सही होगा। मेलकोफिसलस किसे कहा जाता है? मेलेकोफिसलस किसे कहा जाता है? तो पक्षियों द्वारा परागकण को, चमगादड़ द्वारा परागकण को, घोंघे द्वारा परागण को या कीट द्वारा परागण को। देखिए जो मेल मेलेकोफिसलस है वो कहा जाता है जब घोंघे के द्वारा परागण किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसका। निम्नलिखित में से कौन ट्रांसजेनिक्स द्वारा नहीं पाया जा सकता? तो देखिए जो क्लोनीकृत जंतुओं का उत्पादन है वो ट्रांसजेनिक जेनिक्स द्वारा नहीं पाया जा सकता, क्योंकि ट्रांसजेनिक्स में क्या होता है कि या तो जीन का ट्रांसफ़र होता है या फिर उनका प्रत्यारोपण होता है। लेकिन जो क्लोनीकृत जंतुओं का उत्पादन होता है ना तो उसमें जीन का ट्रांसफ़र होता है ना ही उनका प्रत्यारोपण होता। तो इस प्रकार से इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। तारे अपनी ऊर्जा प्राप्त करते हैं नाभिकीय संलयन से, गुरुत्वीय संकुचन से, रासायनिक अभिक्रिया से या फिर नाभिकीय विखंडन से। देखिए जो तारे होते हैं, स्टार्स होते हैं, वो अपनी जो ऊर्जा है वो प्राप्त करते हैं एक तो नाभिकीय संलयन से, एक करते हैं गुरुत्वीय संकुचन से। तो ऑप्शन नंबर ए सही होगा, केवल वन और टू। जूकू घाटी किस राज्य में अवस्थित है? सिक्किम, नागालैंड, जम्मू कश्मीर या फिर अरुणाचल प्रदेश। देखिए जो जूकू घाटी है वो नागालैंड में अवस्थित है, तो ऑप्शन नंबर इसका बी सही होगा। हाल ही में रीफ फॉर लाइफ थीम के तहत कोरल रीफ की स्थिति और संरक्षण पर तीन दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ? तो देखिए लक्षद्वीप में रीफ फॉर लाइफ थीम के तहत कोरल रीफ की स्थिति और संरक्षण पर तीन दिन का अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया था लक्षद्वीप में। अंग्रेजी के किस शब्द को ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर 2018 घोषित किया गया है? तो टॉक्सिक वर्ड को 2018 का dictionary of the year word घोषित किया है ऑक्सफोर्ड। स्टैचू ऑफ यूनिटी प्रतिमा की ऊंचाई कितनी है? तो जो स्टैचू ऑफ यूनिटी है उसकी ऊंचाई है एक सौ बयासी मीटर। ऑप्शन नंबर ए सही है। ये जो स्टैचू ऑफ यूनिटी है ये भारत के भारत के गुजरात राज्य में गुजरात राज्य में नर्मदा नर्मदा जिले में अवस्थित है। और ये किसकी प्रतिमा है? ये है सरदार सरदार वल्लभ वल्लभ भाई पटेल की, सरदार वल्लभ भाई पटेल की। और ये विश्व में सबसे ऊंची प्रतिमा है स्टैचू ऑफ यूनिटी। तेईसवें मुख्य निर्वाचन आयुक्त किसे नियुक्त किया गया है? देखिए, जो सुनील अरोड़ा हैं उन्हें तेईसवें मुख्य निर्वाचन आयुक्त नियुक्त किया गया है और उन्होंने ओपी रावत का स्थान लिया है। चौवनवा ज्ञान ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो जो चौवनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार था वो अमिताभ घोष को प्रदान किया गया और ऐसा पहली बार हुआ कि अंग्रेजी के किसी उपन्यासकार को यह पुरस्कार यानी कि ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया। ऑप्शन नंबर इसका सी सही है। चौदहवा पुरुष हॉकी विश्व कप किस देश में आयोजित हुआ? तो देखिए, जो फोर्टीन्थ पुरुष हॉकी विश्व कप था वो भारत में आयोजित हुआ। इसका जो फाइनल मैच हुआ वो कहाँ पर हुआ? भुवनेश्वर। भुवनेश्वर में। भुवनेश्वर कहाँ है? ये है उड़ीसा में, उड़ीसा में है। यहाँ पर इसका फाइनल मैच हुआ। जलवायु जोखिम सूचकांक 2019 में भारत कौन से स्थान पर है? तो देखिए, जो जलवायु जोखिम सूचकांक है 2019 का, उसमें भारत जो है वो सोलहवें स्थान पर है। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। तियानलियन सेकंड जीरो वन क्या है? तो जो तियानलियन सेकंड जीरो वन है वो एक उपग्रह है। ऑप्शन नंबर बी सही है इसका। किसका उपग्रह है, किस देश का? तो ये चीन का एक उपग्रह है। M H sixty Romeo Sea Hawk helicopter Bharat किस देश से खरीदेगा? तो देखिए, जो M H sixty Romeo Sea Hawk helicopter है वो भारत अमेरिका से खरीदेगा। ऑप्शन नंबर सी है। हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा किसे नया मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया गया? तो जो सुधीर भार्गव हैं, जो अभी एक्टिंग, एक्टिंग जो मुख्य सूचना आयुक्त के पद पर कार्य कर रहे थे, उन्हें ही जो नया मुख्य सूचना आयुक्त जो है नियुक्त किया गया है सुधीर भार्गव को। ऑप्शन नंबर इसका डी सही है। दीपाली बड़ ठाकुर, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस राज्य से संबंधित थी? देखिए, जो दीपाली बड़ ठाकुर हैं वो असम से संबंधित थी। उन्हें असम की, असम की बुलबुल भी कहा जाता था, असम की बुलबुल यानी कि nightingale of Assam. Option number B सही होगा इसमें। हाल ही में प्रारंभ किए गए संपन्न सॉफ्टवेयर का उद्देश्य है। तो देखिए, जो संपन्न सॉफ्टवेयर है उसका उद्देश्य है कि जो टेलीकॉम सेंटर के यानी कि जो दूरसंचार विभाग के पेंशनकारी हैं, जिन्हें पेंशन मिलती है ऐसे कर्मचारी, उनके बारे में जानकारी प्रदान करना संपन्न सॉफ्टवेयर का उद्देश्य है। हाल ही में वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन डब्ल्यूएससी द्वारा जारी रिपोर्ट में विश्व में भारत का इस्पात उत्पादन यानी कि स्टील प्रोडक्शन में कौन सा स्थान है? तो देखिए, भारत का जो है वो दूसरा स्थान है। पहला स्थान है चीन का, दूसरा स्थान हो गया भारत का, और तीसरा स्थान किसका है? जापान का, जापान का। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2019 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस वर्ष भारत का स्थान चवालीसवां है, ये गलत है क्योंकि इस वर्ष जो है यानी कि 2019 के अकॉर्डिंग जो भारत का स्थान है वो छत्तीसवां है। इस वर्ष का शीर्षक इंस्पायरिंग टुमारो है, ये सही है। 2019 में इसमें कुल इक्यावन देशों को शामिल किया गया, ये गलत है क्योंकि इसमें 50 देशों को शामिल किया गया था, तो केवल सेकंड जो स्टेटमेंट है वही सही है। स्फेयर एक्स निम्नलिखित में से किस देश की अंतरिक्ष विज्ञान की योजना है? तो देखिए जो स्फेयर एक्स है वो अमेरिका की स्पेस टेलीस्कोप जो है वो योजना है, ये नासा के द्वारा डिजाइन किया गया है स्फेयर एक्स। अगला क्वेश्चन है, कीरियन गड़ियाल पुल का निर्माण निम्नलिखित में से किस राज्य में किया गया है? मेघालय, जम्मू कश्मीर, असम या फिर उत्तर प्रदेश। देखिए जो कीरियन गड़ियाल पुल है उसका जो निर्माण है वो जम्मू कश्मीर में किया गया है। जम्मू कश्मीर में जिला है कठुआ, कठुआ जिले में रावी नदी पर, रावी नदी पर किया गया है कीरियन गड़ियाल पुल का निर्माण और इसे राष्ट्र को समर्पित भी किया गया है। रोशनी ऐप निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए लॉन्च किया गया है? देखिए जो रोशनी ऐप है वो जो दृष्टि बाधित लोग हैं, जो ब्लाइंड पर्सन है, उनके लिए करेंसी नोटों के पहचान में सहायता हेतु जो रोशनी ऐप है वो लॉन्च किया गया है। इस्लामिक सहयोग संगठन ओआईसी के विदेश मंत्रियों की जो छियालीसवीं बैठक है वो कहाँ आयोजित हुई? मक्का में, इस्तांबुल में, दोहा में या फिर अबू धाबी में? देखिए जो आईओसी के विदेश मंत्रियों की बैठक थी वो अबू धाबी में हुई, छियालीसवीं बैठक थी ये अबू धाबी में आयोजित की गई। ऑप्शन नंबर इसका डी सही है। जीव भार का पिरामिड किस पारिस्थितिक तंत्र में उलट जाता है, यानी कि उल्टा हो जाता है? मरुस्थल, घास स्थल, वन या फिर झील। देखिए जो जलीय पारिस्थितिक तंत्र होते हैं उसमें जो जीव भार का पिरामिड है वो उलट जाता है। तो इन ऑप्शंस में से जो झील है वो जलीय पारिस्थितिक तंत्र है, तो इसमें जीव भार का पिरामिड उलट जाएगा। भारत की जलवायु परिवर्तन पर प्रथम राष्ट्रीय क्रिया योजना प्रकाशित हुई। देखिए 2014 में भारत की जलवायु परिवर्तन पर प्रथम राष्ट्रीय क्रिया योजना प्रकाशित हुई थी। ऑप्शन नंबर इसका सी सही है। भारत की जलवायु परिवर्तन पर प्रथम राष्ट्रीय क्रिया योजना प्रकाशित हुई थी। देखिए वर्ष 2008 में भारत की जलवायु परिवर्तन पर प्रथम राष्ट्रीय क्रिया योजना प्रकाशित हुई थी, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। विश्व के किस पर्वत पर हाल ही में विश्व का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन स्थापित किया गया? तो कहाँ पर किया गया? माउंट एवरेस्ट पर विश्व का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन स्थापित किया गया है। निम्नलिखित में से किसकी जन्मतिथि को अंत्योदय दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जन्मतिथि को अंत्योदय दिवस के रूप में मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर इसमें डी सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा हाल ही में एशिया महाद्वीप के पाँच देशों को मलेरिया शून्य घोषित किया गया है। निम्न में से कौन सा देश इसमें सम्मिलित नहीं है? चीन, ईरान, मलेशिया, श्रीलंका। तो देखिए इसमें श्रीलंका शामिल नहीं है, जबकि चीन, मलेशिया, ईरान इन देशों को मलेरिया शून्य घोषित किया गया है। निवेशकों एवं कंपनियों को आगे बढ़ाने हेतु भारत ने किस देश के साथ फास्ट ट्रैक प्रणाली स्थापित करने का निर्णय किया है? तो भारत ने इटली के साथ जो है फास्ट ट्रैक प्रणाली स्थापित करने का निर्णय लिया है, जिससे निवेशकों और कंपनियों को बढ़ाया जा सके, उनको प्रोत्साहन मिल सके। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य निजी औद्योगिक इकाइयों एवं कारखानों में स्थानीय लोगों हेतु नौकरियों को आरक्षित करने वाला देश का प्रथम राज्य बना? तो ऐसा कौन सा राज्य है? आंध्र प्रदेश है, जिसने जो राज्य के प्राइवेट औद्योगिक इकाई है और फैक्ट्रीज हैं, उसमें जो आंध्र प्रदेश के लोग हैं उनके लिए नौकरियों को आरक्षित कर दिया है। मतलब दूसरे राज्यों के चांसेस कम कर दिए हैं, लेकिन जो उनका खुद का राज्य है आंध्र प्रदेश, उनके लोगों के लिए चांसेस बढ़ा दिए हैं, उनके लिए जो क्षेत्र है वो आरक्षित कर दिए हैं। भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष की किस प्रमुख घटना के हाल ही में 100 वर्ष पूरे हुए हैं? असहयोग आंदोलन, रोलेट सत्याग्रह, गदर पार्टी की स्थापना या फिर उपयुक्त सभी। देखिए जो रोलेट सत्याग्रह है वो 1919 में हुआ था रोलेट अधिनियम के विरुद्ध, तो इसी के ही 100 वर्ष पूरे हुए हैं रोलेट सत्याग्रह के। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश ने विश्व का सबसे बड़ा बर्न एवं प्लास्टिक सर्जरी संस्थान स्थापित किया है? म्यांमार ने, बांग्लादेश ने, पाकिस्तान ने या फिर श्रीलंका ने? देखिए बांग्लादेश ने विश्व का सबसे बड़ा बर्न एवं प्लास्टिक सर्जरी संस्थान जो है स्थापित किया है। 21 जून 2019 को मनाए गए पांचवें योग दिवस की विषय वस्तु थी, क्या विषय वस्तु थी? Yoga for peace, yoga for health, yoga for climate action या फिर योगा फॉर एवरीवन। देखिए जो 21 जून 2019 को पांचवा योग दिवस मनाया गया था, उसकी जो थीम थी या विषय वस्तु थी वो थी योगा फॉर क्लाइमेट एक्शन। फ्रांसीसी ओपन 2019 में एशले बार्टी ने महिला एकल का खिताब जीत लिया था, वह किस देश की निवासी हैं? देखिए जो एशले बार्टी हैं वो ऑस्ट्रेलिया की निवासी हैं, तो ऑप्शन नंबर इसमें सी सही होगा। भारत के किस शहर को हाल ही में यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थल घोषित किया है? चेन्नई को, जयपुर को, बेंगलुरु को या फिर हैदराबाद को? तो यूनेस्को ने जो है जयपुर यानी कि पिंक सिटी को विश्व धरोहर स्थल घोषित किया है। कच्चे तेल के उत्पादन में भारत के तीन शीर्ष राज्य यानी कि टॉप मोस्ट राज्य कौन से हैं? तो राजस्थान, गुजरात, असम, ये तीनों जो हैं ये क्रूड ऑयल यानी जो कच्चा तेल होता है उसके उत्पादन में भारत के टॉप मोस्ट यानी कि शीर्ष तीन राज्य हैं, राजस्थान, गुजरात और असम। अगला क्वेश्चन है, तिजानी मोहम्मद बांद्रे को संयुक्त राष्ट्र महासभा के चौहत्तरवें सत्र का अध्यक्ष हाल ही में निर्वाचित किया गया, वह किस देश के हैं? देखिए जो तिजानी मोहम्मद बांद्रे हैं वो तंजानिया के हैं और इन्हें संयुक्त राष्ट्र महासभा का जो चौहत्तरवां सेशन था उसका अध्यक्ष घोषित किया गया था यानी कि निर्वाचित किया गया था। जलोढ़ मृदा के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असत्य है? देखिए इसमें असत्य हमें बताना है। प्राचीन जलोढ़ को खादर कहते हैं जो प्रत्येक वर्ष द्वारा लाई गई मिट्टियां होती हैं। देखिए ये गलत है क्योंकि जो प्राचीन जलोढ़ होती है उसको खादर नहीं कहते, उसको बांगर कहते हैं, बांगर। जबकि जो नई जलोढ़ होती है, जो प्रत्येक वर्ष बाढ़ द्वारा लाई गई मिट्टी होती है, तो उसको क्या कहते हैं, उसको खादर कहते हैं। लेकिन जो प्राचीन जलोढ़ होती है उसको बांगर कहा जाता है। तो इसलिए फर्स्ट स्टेटमेंट गलत है। दूसरी पढ़ते हैं, जलोढ़ मृदा में नाइट्रोजन व ह्यूमस की कमी पाई जाती है, ये सही है। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा केवल फर्स्ट, यानी कि जो पहली स्टेटमेंट है वो केवल असत्य है, जबकि जो दूसरी स्टेटमेंट है वो सत्य है, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा ए सही। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का उत्तरतम यानी कि नॉर्थ मोस्ट जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्र है? तो कौन सा है? कोल्ड डेजर्ट जो है ये भारत का उत्तरतम जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्र है। कहाँ पर है ये कोल्ड डेजर्ट? तो ये है हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में। निम्नलिखित पर विचार करें। बचत, बचत की गतिशीलता हेतु वित्तीय संस्थाएं, विनियोग। उपरोक्त में से कौन सा पूंजी निर्माण के घटक है? देखिए तीनों ही बचत, बचत की गतिशीलता हेतु जो वित्तीय संस्थाएं होती हैं यानी कि जो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस होते हैं, और विनियोग, ये तीनों ही पूंजी निर्माण के घटक हैं। तो इसलिए ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए स्टेटमेंट दी गई हैं तीन। उपग्रह अपने ग्रहों की परिक्रमा करने के साथ साथ सूर्य की भी परिक्रमा करते हैं, सही है। इनमें स्वयं की अपनी चमक होती है, ये गलत है।
बुध और शुक्र का कोई उपग्रह नहीं है, ये भी सही है। तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही हो जाएगा? केवल वन और थ्री, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही होगा। निम्नलिखित में से कौन से ग्रह सूर्य की परिक्रमा पूर्व से पश्चिम की ओर करते हैं? देखिए, जो शुक्र और अरुण ग्रह हैं ये सूर्य की परिक्रमा पूर्व से पश्चिम की ओर करते हैं। बाकी जो और ग्रह हैं वो जो सूर्य की परिक्रमा है वो पश्चिम से पूर्व की ओर करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? शुक्र सांझ का तारा सही है क्योंकि शुक्र को सांझ का तारा कहा जाता है। मंगल नीला ग्रह, ये गलत है। बृहस्पति लघु सौर तंत्र, ये सही है। अरुण लेटा हुआ ग्रह, ये भी सही है। देखिए, जो मंगल है उसे कहा जाता है लाल ग्रह, लाल ग्रह। और नीला ग्रह किसे कहा जाता है? पृथ्वी को, पृथ्वी को कहा जाता है नीला ग्रह। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो सही सुमेलित नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी चट्टानों के निर्माण में जैविक अवशेषों का भी योगदान है? आग्नेय चट्टानों में, अवसादी चट्टानों में, रूपांतरित चट्टानों में या इनमें से कोई नहीं? देखिए, जो अवसादी चट्टानें हैं उनमें जैविक अवशेषों का भी योगदान होता है क्योंकि जो अवसादी चट्टानें हैं यानी कि परतदार चट्टानें हैं वो परत दर परत बनती हैं और निक्षेपण से बनती है, अवसाद के निक्षेपण से बनती है, जिसमें जैविक अवशेषों का भी योगदान रहता है। निम्नलिखित में से कौन सा सक्रिय ज्वालामुखी यानी कि एक्टिव ज्वालामुखी है, कौन सा है वो? तो वो है Stromboli. Stromboli option number D सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी भूकंपीय तरंग पदार्थ की तीन अवस्थाओं ठोस, द्रव, गैस से गुजर सकती है? तो कौन सी भूकंपीय तरंग जो है वो तीनों अवस्थाओं से गुजर सकती है? तो वो है पी तरंग, यानी कि प्राइमरी जो तरंग है वो तीनों अवस्थाओं से यानी कि ठोस से भी गुजर सकती है, द्रव से भी और गैस से भी गुजर सकती है। सूची वन को सूची सेकंड से मिलाना है। देखिए, एक तरफ झीलें दी गई हैं और एक तरफ इनकी स्थिति बतानी है हमें। सूची वन को सूची सेकंड से सुमेलित करना है और फिर जो नीचे कूट दिए गए हैं उससे सही आंसर का जो है चयन करना है। एक तरफ झीलें दी गई हैं, दूसरी तरफ इनकी स्थिति दी गई है। आइए इनकी मैचिंग करते हैं। ओंटारियो झील, ओंटारियो झील कहाँ पर है? तो ये यूएसए और कनाडा की बॉर्डर पर है। टिटिकाका की बात करें तो जो टिटिकाका झील है वो पेरू व बोलिविया की सीमा पर है। अल्बर्ट झील, अल्बर्ट झील कहाँ पर है? तो ये युगांडा व कोंगो की सीमा पर है। रुडोल्फ झील जो है वो केन्या में है। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी सागरीय जल द्वारा निर्मित स्थलाकृति नहीं है? स्टैक, पुलिन, नुनाटक या फिर तटीय कंदरा। देखिए, जो नुनाटक है वो सागरीय जल द्वारा निर्मित स्थलाकृति नहीं है, ये हिमानी यानी कि जो ग्लेशियर्स होते हैं उनके द्वारा निर्मित स्थलाकृति है, जबकि जो स्टैक, पुलिन और तटीय कंदरा हैं, ये तीनों जो हैं वो सागरीय जल द्वारा निर्मित स्थलाकृति है। निम्नलिखित में से कौन वलित पर्वत का उदाहरण नहीं है? आल्प्स, यूराल, एंडीज या फिर सेरा नेवादा। तो देखिए जो सेरा नेवादा है नेवादा है वो वलित पर्वत यानी कि जो फोल्डेड माउंटेन्स होते हैं उसका एग्जाम्पल नहीं है, जबकि आल्प्स, यूराल और एंडीज ये तीनों जो हैं फोल्डेड माउंटेन के एग्जाम्पल हैं। सिएरा नेवादा जो ब्लॉक माउंटेन होते हैं यानी कि ब्लॉक पर्वत का जो है, ब्लॉक पर्वत का एक उदाहरण है सिएरा नेवादा। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? अंगूरों की कृषि विटिकल्चर सही है, जैतून की कृषि ओलवीकल्चर ये भी सही है, केचुआ पालन सेरीकल्चर ये गलत है, फूलों की कृषि फ्लोरिकल्चर ये सही है। देखिए जो केचुआ पालन होता है उसको क्या कहते हैं? वर्मीकल्चर, वर्मीकल्चर। और सेरीकल्चर किसे कहा जाता है? शहतूत की खेती, शहतूत की खेती को कहा जाता है सेरीकल्चर। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही सुमेलित नहीं है। कॉफी अनुसंधान केंद्र अवस्थित है। देखिए जो कॉफी अनुसंधान केंद्र है वो चिकमंगलूर में अवस्थित है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा इसका। सूची वन को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। एक तरफ फसल और दूसरी तरफ उनके रोग दिए गए हैं। चलिए मैचिंग करते हैं। चावल, चावल में कौन सा रोग होता है? देखिए चावल में होता है ब्लास्ट रोग। गन्ना की बात करें तो गन्ना में होता है लाल विगलन। चना की बात करें, चना में उकठा रोग होता है, जो चने की खेती होती है उसमें उकठा रोग होता है। गेहूं, गेहूं में होता है रतुआ। तो कौन सा हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा? हमारा ऑप्शन सही होगा टू फोर वन थ्री, यानी कि option number B, option number B सही होगा। भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है। देखिए भारत का जो पहला नेशनल पार्क है वो कौन सा है? जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। ये पहले अविभाजित उत्तर प्रदेश में था, लेकिन 2000 में, 2000 में जो है उत्तर प्रदेश का विभाजन हो गया, उत्तराखंड में चला गया है अब ये जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान। एशिया का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा केंद्र स्थापित किया गया है महाराष्ट्र में, गुजरात में, तमिलनाडु में या फिर आंध्र प्रदेश में। देखिए जो एशिया का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा केंद्र है वो गुजरात में स्थापित किया गया है। गुजरात में कहाँ? कच्छ जिले में, कच्छ जिले में एक स्थान है मंडावी, मंडावी, वहाँ पर जो है एशिया का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा केंद्र स्थापित किया गया है। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? काराकोरम, लद्दाख। देखिए एक तरफ ये पासेस दिए गए हैं यानी कि दर्रे, और दूसरी तरफ इनकी अवस्थिति दी गई है। तो जो काराकोरम दर्रा है वो लद्दाख में अवस्थित है, सही है। रोहतांग जम्मू एवं कश्मीर, ये गलत है क्योंकि जो रोहतांग है वो कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में है ये रोहतांग दर्रा जो है, तो ऑप्शन नंबर बी गलत होगा। नाथुला सिक्किम में है, बोमडिला अरुणाचल प्रदेश में है। श्रेयस योजना संबंधित है, तो जो श्रेयस योजना है वो किससे संबंधित है? उच्च शिक्षा प्राप्त युवाओं के प्रशिक्षण एवं कौशल विकास से संबंधित है श्रेयस योजना। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। हाल ही में किस राज्य में परिणाम आयोग का शुभारंभ किया गया? तो देखिए असम में जो है परिणाम आयोग का शुभारंभ किया गया है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा इसका। फ्रेंड्स हमारे जो डेढ़ सौ क्वेश्चन हैं जो इस Practice Set में थे वो खत्म हो चुके हैं। अगर आपको हमारे Practice Set, हमारी ये video पसंद आई है, इसे प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा दीजिएगा, ताकि हम जो भी UPPCS से रिलेटेड, अ, video डालें वो आपको सबसे पहले मिले। और अपना स्कोर, स्कोर ज़रूर हमें comment box में जो है शेयर कर दीजिएगा कि आपके 150 में से कितने मार्क्स आए, आपने कितने सही किए, तो ये हमें ज़रूर कमेंट कर देना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you.